नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। डेली न्यूज़ एनालिसिस में आपका स्वागत है। यहाँ पे कुछ फॉर्मेट में यहाँ पे चेंज किया है, आशा करते हैं जरूर आपको पसंद आएगा। और इसमें कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव न्यूज़ यहाँ पे अब जो है चालू कर लिया है। यहाँ पे सारे यूपीएससी के लिए क्वेश्चंस प्लस जो है कंप्लीट न्यूज़ की एनालिसिस और धीरे धीरे जो है इसी में एडिटोरियल सब कुछ इसी में इंक्लूड करके देंगे। कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट की तरफ लगातार स्टडी फॉर civil services काम करता है, इसीलिए यहाँ पे लाए आपको। अब आपको ऐसी PDF भी दी जाएगी कि अगर आप मान लीजिए वीडियो ना भी देख पाएँ तो PDF से ही आपको जो है सारी चीज़ समझ में आ जाए। अभी तक ऐसी PDF मिलती थी जिसमें आपको वीडियो देखने की ज़रूरत पड़ती थी, तो ये वाला जो है यहाँ पे इसीलिए हमने पेड ग्रुप की और सहूलियत के लिए यहाँ पे किया है। सारी चीज़ें जो हमारे फ्री वीडियोज़ होते हैं वो तो हमेशा आपको पता है वीडियोज़ हमेशा फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे, ठीक है। तो उनको भी कंटिन्यूस पूरा सब कुछ मिलेगा। जो लोग सिर्फ PDF से भी पढ़ना चाहें वो कर सकते हैं। कई सारे हमारे पेड ग्रुप चलते रहते हैं, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये दो सिर्फ हमारे ऑफिशियल नंबर हैं और कोई नंबर हमारा नहीं है। Eight five six four double eight zero five three zero, nine six nine six zero six six zero eight nine और मेरा जो है नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight. कुछ कुछ यहाँ पे चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, अब देखिए इसमें यहाँ पे अब आपको ये सब भी चीज़ें बताई जाएंगी कि यूपीएससी के लिए क्या, कब, कैसे और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। और ज़्यादा इंप्रूव्ड वर्जन यहाँ पे बनाया जाएगा। आप खुद देखेंगे चेंज यहाँ पे कि आपको जो है एग्जाम में कितना ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट और मिलने वाला है, ठीक है। सबसे पहली न्यूज़ है कि ये एक ट्राइफेड है करके संस्था, इसने आईआईटी दिल्ली के साथ एक एमओयू पे साइन किया है और वो किस चीज़ के लिए है, उन्नत भारत अभियान को और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए है ये, ठीक है। इसमें कई सारे इंस्टीट्यूशंस ने यहाँ पे इसके साथ मतलब यहाँ पे आ गए, एक साथ आ गए हैं, ताकि जो ट्राइबल्स हैं हमारे, जितने भी जो है ट्राइब्स हैं, उनके लाइवलीहुड के लिए और जो है उनकी स्किल को इम्प्रूवमेंट किया जा सके और उनकी लाइवलीहुड के लिए और ऑप्शंस बढ़ाए जा सकें, ठीक है। तो ये एमओयू इसलिए हुआ है ये टोटल मिला के उनको नई नई प्रोसेसिंग की टेक्नोलॉजी बताई जाएंगी, उनको प्रोडक्ट के इनोवेशन करने के कई सारे तरीके। देखिए जो ट्राइब्स हैं अब वो जंगलों में रहते हैं, लेकिन इतना सारा वहाँ पे फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है, लेकिन वो पूरा का पूरा जो है उसको सदुपयोग नहीं कर पाते हैं, उसको प्रोसेस नहीं कर पाते हैं, उसमें नई नई इनोवेशन नहीं ला पाते हैं। आपने देखा होगा पूरे इंडिया में हमेशा से ये जो है समस्या रही है कि अगर आपको यहाँ से बोल दिया जाए कोई कि ये भैया तुलसी बहुत फ़ायदा करती है, नीम बहुत फ़ायदा करता है, तब आप नहीं मानोगे। लेकिन अगर कोई यूएस की कंपनी जो है उसी को अलग तरीके से एक नए नाम के साथ आ जाएगी तो तुरंत मान लोगे। तो वही सब चीज़ें यहाँ पे हैं कि जो हमारे पास ऑलरेडी ये सब ट्राइब्स हैं, हमारे पास जंगल है, उनको नई नई प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजी, नए नए इनोवेशन, उनको मेंटरशिप करके प्लस उनके जो डिजिटल सिस्टम में किसी तरह उनको ला के उनके जो है स्किल को बढ़ा के और लाइवलीहुड को और ज़्यादा प्रमोट किया जा सके। इसीलिए ट्राइफेड ने समझौता किया है आईआईटी दिल्ली के साथ, ताकि उन्नत भारत अभियान क्या है भैया कि जो आपका हायर एजुकेशन वाला है वो लोग गांव में इन्वॉल्व होके, ठीक है, गांव में इन्वॉल्व होके वो वहाँ पे जो चीज़ें हैं, जितने भी रिसोर्सेज हैं, उनको ज़्यादा प्रमोट कर सकें, उनको ज़्यादा जो है वहाँ पे आर एन डी कर सकें, उनको ज़्यादा वहाँ पे स्किल डेवलपमेंट कर सकें, उसी के लिए सब चीज़ें हैं ये।
अब इसमें देखिए इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि ये जो ट्राइफेड है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, तो ये किसके मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पे इन, यहाँ पे हिंदी में भी लिखी हैं। तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय के अंदर आता है ट्राइफेड। ये अपने प्रयासों को जो है बढ़ाने के लिए लगातार काम करते जा रहे हैं। उन्नत भारत अभियान को यहाँ पे सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे आईआईटी दिल्ली के साथ एक पार्टनरशिप में आए। सिंपल बात ये है। उन्नत भारत अभियान भैया क्या है, दूसरा ये इंपॉर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन, ये पूछ सकते हैं कि उन्नत भारत जो अभियान है ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है, तो ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है, एचआरडी मिनिस्ट्री के अंदर है। एचआरडी मिनिस्ट्री का एक फ्लैगशिप नेशनल प्रोग्राम है ये, ठीक है। तो एक ट्राइपार्टाइट मतलब तीन पार्टी के बीच में एमओयू साइन हुआ है, ठीक है। कौन है, पहली तो ट्राइफेड है, दूसरा कौन है, आईआईटी दिल्ली है, और तीसरा कौन है, ये विज्ञाना भारती विभा करके है, ये एक स्वदेशी साइंस मूवमेंट है। तो ये तीनों पार्टियों ने एक जो है एमओयू पे साइन किया। कहाँ पे साइन किया, आईआईटी दिल्ली में किया है। यहाँ पे इसमें जितने भी ट्राइबल एंटरप्रेन्योर्स होंगे वो ट्राइफेड के वन धन प्रोग्राम के अंडर में जो भी लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड होंगे उनको भी अब ये जो एक्सपर्टीज़ है जितनी भी यहाँ से जो डेवलप होगी, 2600 एकेडमिक जो इंस्टीट्यूशन मिलेंगे तो कई सारा यहाँ पे नए नए आइडियाज़ का आदान प्रदान होगा, उनको भी इसका बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे करनी है, ठीक है। बाकी सब यहाँ पे लिख दिया गया है। उन्नत भारत अभियान क्या है भैया, एचआरडी मिनिस्ट्री का ध्यान रखिएगा। इसमें पहले एक उन्नत भारत 1.0 हुआ, फिर उसी का एक और इम्प्रूव्ड वर्जन ला दिया गया, जैसे विंडोज़ में आते रहते हैं ना, विंडोज़ 7 आया फिर 10 आया, ये सब चीज़ें वैसे यहाँ भी इन प्रोग्राम में भी यहाँ पे आते रहते हैं, तो उसी का इम्प्रूव्ड वर्जन ला दिया गया। उसमें सिंपल क्या है, कॉन्सेप्ट क्या है, उन्नत भारत अभियान, भारत को उन्नत बनाना है। भारत कैसे उन्नत होगा कि अगर भारत के गाँव को उन्नत कर दिया जाए, उसके लिए क्या करेंगे कि जो है हायर एजुकेशन हमारे सिस्टम है, ये, ये हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, वो साथ में आके गांव के साथ मिलके वहाँ पे जो है कैसे कैसे रिसोर्सेज को डेवलपमेंट किया जाए, कैसे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ाई जाए, कैसे सोशल बेटरमेंट किया जाए, ये सारी चीज़ें उनका नॉलेज बेस बढ़ाएंगे, उनके साथ मिलके जो वहीं पे रिसोर्सेज है उन्हीं को और अच्छे से सदुपयोग करके यहाँ पे कर लेंगे। तो पहले एक 1.0 आया, फिर उन्नत भारत अभियान 2.0 आया। अब 2.0 जो है वो क्या है, वो इम्प्रूव्ड वर्जन है, अपग्रेडेड वर्जन है। 2.0 2018 में आया है, ठीक है। तो उसमें क्या किया गया, पहले कुछ इंस्टीट्यूट में की गई उन्नत भारत अभियान को, ठीक है, फिर ये पूरे के पूरे जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं इंडिया में उन सबको कर दिया गया। तो ये सारी यहाँ पे आपको न्यूज़ सुननी ज़रूरी है। समझ में आ गई ना, सारी चीज़ें समझ में आ रही कि नहीं? कोई भी चीज़ अगर दिक्कत हो तो ज़रूर बताइएगा। पहली न्यूज़ में इतनी चीज़ें जानने की थी। दूसरी न्यूज़ में चलते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आत्मनिर्भर भारत का आपने नाम जरूर सुना होगा। मोदी जी ने अभी थोड़े दिन पहले लॉन्च करी थी। आत्मनिर्भर भारत का ये मतलब नहीं है कि हर चीज़ जो इंडिया खुद बनाने लगेगा, लेकिन जहाँ जहाँ ज़रूरी है वहाँ वहाँ हमको इम्पोर्ट कम करना है, ठीक है। जहाँ जहाँ हम कर सकते हैं वहाँ वहाँ ज़रूर करना है। उसी फील्ड में एक जो है यहाँ पे काम किया गया है कि स्कीम बनाई गई है किस चीज़ के लिए, बल्क जो है ड्रग पार्क बनाए जाएंगे यहाँ पे।
ठीक है, ये किस मिनिस्ट्री ने की है, ये इंपॉर्टेंट है। किस मिनिस्ट्री ने करी है ये? मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और फर्टिलाइजर ने। ठीक है, क्या विजन है कि क्या इंडिया का जो वही वो जो उन्नत आपका ये जो आत्मनिर्भर अभियान है उसी को फार्मा सेक्टर जो है सेक्टर उसमें प्रमोट करने के लिए। तो फार्मा सेक्टर में भी हमको आत्मनिर्भर बनना है, क्योंकि कई सारे ऐसे जो है ड्रग हैं अभी भी जिनके पूरे के पूरे 90% हमको जो है उसके रॉ मटेरियल इंपोर्ट करने पड़ते हैं। ये समस्या है। आत्मनिर्भर भारत का क्या मतलब है भैया? इंपोर्ट कम करना है, सारे सेक्टर में कम करना है। तो यहाँ पे क्या है भैया, सब ये फार्मा सेक्टर के लिए एक अलग से स्कीम कर दी गई है। किस किस मिनिस्ट्री ने करी है? Union ministry of chemical and fertiliser. क्या करेंगे ये लोग? तीन मेगा ड्रग पार्क बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? स्टेट के साथ पार्टनरशिप मिल करके बनाएंगे। भैया आप इंडिया क्या है, इंडिया यूनियन ऑफ स्टेट ही तो है यार। अगर आप स्टेट के साथ नहीं मिलोगे तो फिर कोई स्कीम जो है यहाँ पे पूरी तरह से फलीभूत हो ही नहीं सकती है। तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है सेंट्रल गवर्नमेंट है, तीन मेगा बल्क ड्रग पार्क बनाएंगे यहाँ पे। देखिए तीन मेगा विस्तृत ड्रग पार्क विकसित कर रहे हैं यहाँ पे। इसमें सरकार क्या करेगी कि भैया कुछ ग्रांट देगी, कुछ मदद करेगी स्टेट के साथ। क्या क्या मदद देगी? मैक्सिमम जो है एक हज़ार यहाँ पे करोड़ तक का यहाँ पे मैक्सिमम लिमिट होगी जिसमें ग्रांट रेट दिया जा सकता है। ठीक है, कुछ यहाँ पे अनुदान सहायता दी जाएगी एक हज़ार करोड़ तक का। ठीक है, अच्छा बताइए कोई कमेंट करके कि ग्रांट इन एड क्या होता है, क्या इसको वापस किया जाता है कि नहीं। कुछ कुछ चीज़ें आप भी लोग यहाँ पे कमेंट जवाब देते जाइएगा यहाँ पे। ठीक है, तो तीन हज़ार करोड़ का टोटल ये स्कीम है और इसमें पाँच सालों में तीन मेगा बल्क ड्रग पार्क बनेंगे। ठीक है, एक एक हज़ार करोड़ रुपए तीनों को दिया जाएगा। तीन, तीन बनेंगे, पाँच सालों में बनेंगे, तीन हज़ार करोड़ का प्रोजेक्ट है ये। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट के केस में यहाँ पे जो ग्रांट इन एड है नाइन्टी परसेंट दी जाएगी, ये सहायता अनुदान, और अदर स्टेट के केस में सत्तर परसेंट दी जाएगी। अगर आप देखें ये कुछ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि भैया इंडिया की फार्मास्यूटिकल जो इंडस्ट्री है वो कित, इंडिया में क्या पोजी-, पूरे वर्ल्ड में क्या पोजीशन है, वो थर्ड लार्जेस्ट है टोटल मिला के। लेकिन फिर भी समस्या यहाँ पे ये है कि ज़्यादातर जो हमको ड्रग बनाने के लिए इंपोर्ट चाहिए, वो जो हमको रॉ मटेरियल चाहिए वो हमको इंपोर्ट करना पड़ता है, ये समस्या है। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे बल्क ड्रग पार्क बनाए जा रहे हैं कि ताकि जो फार्मा सेक्टर में भी हम आत्मनिर्भर बन सकें और कि जितना भी हमको कच्चा माल चाहिए वो हमको आयात से जो है हटके हम आत्मनिर्भर बन सकें। ठीक है, ये देखिए कुछ लिखा हुआ है साफ साफ कि बल्क ड्रग के निर्माण के लिए कुल मिला के जो आयात निर्भरता है अस्सी से लेके सौ परसेंट है। यहाँ पे चार सेगमेंट पे हम टारगेट करेंगे। यहाँ पे कौन कौन से चार सेगमेंट हैं? एक तो है कैंसर केयर, रेडियोथेरेपी, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कॉस्टली है ये, आ-, आम आदमी के बस ही की नहीं है। आत्मनिर्भर बनेंगे तो कॉस्ट कटिंग भी हो जाएगी और कई सारे बेनिफिट हैं। 360 डिग्री एनालिसिस आपको जरूर करनी चाहिए, यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, सारे आयाम पता होने चाहिए, प्रोज क्या हैं, कॉन्स क्या हैं, सोशल बेनिफिट क्या होगा, इकोनॉमिक बेनिफिट क्या होगा, पॉलिटिकल बेनिफिट क्या होगा, सारी चीज़ें। पॉलिटिकल बेनिफिट वैसे मतलब उस तरह से नहीं, न्यूट्रली अगर आप देखें, ठीक है।
चार सेगमेंट है कौन कौन से कैंसर केयर हो गया, रेडियोथेरेपी हो गया, मतलब हर जगह ऐसा नहीं जरूरी कि social, political, economic, commercial, environmental सारे बेनिफिट हो, जहाँ जहाँ जो भी जरूरी हो 360 डिग्री आपको पता होना चाहिए सब कुछ। इंटरलिंकिंग करना जिस दिन सीख गए, पॉलिटी को हिस्ट्री से, हिस्ट्री को ज्योग्राफी से, ज्योग्राफी को इकोनॉमी से, इकोनॉमी को Current Affairs से, ये सब चीज़ तभी जो है यूपीएससी क्लियर होगा यहाँ पे, ठीक है। तो चार सेगमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, एक रेडियोलॉजी हो गया, कैंसर केयर हो गया, एनेस्थेटिक्स हो गया और कार्डियो रेस्पिरेटरी मेडिकल डिवाइसेस हो गए, और बाकी जितने भी तरीके के जो इम्प्लांट्स होते हैं, प्रत्यारोपण होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, उनको यहाँ पे टारगेट करेंगे ताकि उनमें आत्मनिर्भर बना जा सके, इंपोर्ट कम से कम हो, ठीक है। ये इतनी न्यूज़ बस आपको जाननी जरूरी है। तीसरा क्या है कि भैया एक हरिकेन है हन्ना, ये जो है अभी टेक्सास में हिट किया है। अब इसमें देखिए सिंपल बात ये है कि जो यहाँ पे ट्रॉपिकल आपका जो है साइक्लोन होता है, पहले उसकी चार स्टेजेस होती हैं कुल मिला के, ठीक है। तो पहले वो जो है एक डिस्टर्बेंस रहेगा, फिर डिप्रेशन हो जाएगा, फिर स्टॉर्म बन जाएगा, फिर जो है हरिकेन हो जाएगा। ये सारी प्रोसेस हमने क्लास इलेवेंथ वाली जो अभी एनसीईआरटी है उसमें हम पूरा डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो वो आप जरूर देखिएगा। अब इसमें क्या है और भी समस्याएं हैं कि इसमें मतलब अलग-अलग तरीके से क्लासिफिकेशन देते हैं। मैं आपको पिक दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा ONLY Current Affair का ये आप जो है फ्री वाला ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका लिंक क्या है, at the rate only current affair, Telegram को इंस्टॉल करके at the rate only current affair से करके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। सारा इसमें जितना भी है नोटिफिकेशन, वीडियो अपडेट सब मिलेगा। तो यहाँ पे जो हरिकेन से रिलेटेड न्यूज़ तो आ गई, इसमें आपको पूरी प्रोसेस यहाँ पे जो है सब्जेक्टिव जानने की जरूरत नहीं है, और वो सब चीज़ें जो है प्री मेंस की तैयारी करनी है उसके लिए हमारी एनसीईआरटी ज्योग्राफी की पूरी playlist है, ठीक है। आप उसमें से देखिएगा, पूरा थ्योरेटिकल दिया है। अब यहाँ पे जानने की जरूरत क्या है कि पहली बात तो ये है कि ये जो साइक्लोन है, हरिकेन है, इसको कहीं साइक्लोन बोल देते हैं, कहीं हरिकेन बोल देते हैं, कहीं टाइफून बोल देते हैं, यार कि क्या बना रखा है ये सब। ये सारी चीज़ें जो है रीजनल नेम है साइक्लोन के। टाइफून कहाँ कहा जाता है? चाइना सी में कहा जाता है। ट्रॉपिकल साइक्लोन कहा जाता है? इंडियन ओशन में कहा जाता है। हरिकेन कहाँ कहा जाता है? कैरिबियन सी में कहा जाता है। टॉर्नेडो कहाँ कहा जाता है? यूएसए में कहा जाता है। विली विली ऑस्ट्रेलिया में। बैगियो कहाँ कहा जाता है? फिलीपींस में। टाइफू कहाँ कहा जाता है? जापान में। अच्छा, साइक्लोन आने के लिए जो है ती चार स्टेजेस होती हैं, ठीक है। पहला क्या है कि प्री साइक्लोन, तो प्री साइक्लोन में वार्निंग दी जाती है। वार्निंग सिस्टम जो है चार स्टेजेस में बेस्ड है, ठीक है। एक हो गया आपका प्री साइक्लोन, इसमें बहत्तर घंटे पहले वार्निंग दे देते हैं, फिर एक अड़तालीस घंटे पहले वार्निंग देते हैं, फिर चौबीस घंटे पहले देते हैं, ठीक है। और फिर एक जो हो गया आपका पोस्ट साइक्लोन। तो चार, चार स्टेजेस में ये वार्निंग दी जाती है, ये आप ध्यान रखिएगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए सब कुछ बिल्कुल ऑफिशियली करेंगे, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये बिल्कुल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की साइट है, चार स्टेजेस में वार्निंग होती है साइक्लोन की। पहला स्टेज होता है प्री साइक्लोन वॉच, इसमें बहत्तर घंटे पहले वार्निंग दे दी जाती है कि ये जो है साइक्लोन किस डायरेक्शन में कहाँ से कैसे बढ़ रहा है, ये सब चीज़ें। फिर होता है साइक्लोन अलर्ट, वो होती है सेकंड स्टेज, इसमें 48 घंटे पहले वार्निंग दे देते हैं। फिर होती है थर्ड स्टेज, इसमें साइक्लोन इसको वार्निंग बोलते हैं, ये जो है इसमें 24 घंटे पहले दे देते हैं। फिर होता है पोस्ट लैंडफॉल आउटलुक, ये होती है फोर्थ स्टेज, इसमें करीबन 12 घंटे पहले जो यहाँ पे वार्निंग दे देते हैं। तो इस तरह से होता है भैया, तीन स्टेजेस होती हैं वार्निंग की। कैसे कैसे कलर कोडिंग होती है यहाँ पे पूरा। साइक्लोन अलर्ट के लिए क्या भैया कोड है, येलो। साइक्लोन वार्निंग के लिए क्या कोड है, ऑरेंज। पोस्ट लैंडफॉल आउटलुक के लिए क्या है, रेड। तो ये ध्यान रखना बहुत जरूरी है। ये सब चीजें यूपीएससी में आपको जरूर ध्यान से पढ़नी चाहिए। तो ये टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, इसमें सब मिलता रहेगा। अब इसमें मैंने बता रहा था आपको, अच्छा इसमें यहाँ पे विंड स्पीड के हिसाब से भी इसको कभी डिप्रेशन बोल देते हैं, ठीक है, कभी स्टॉर्म बोल देते हैं, कभी हरिकेन या टाइफून या साइक्लोन, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। तो भैया अगर इकसठ किलोमीटर या इकसठ कहीं लिखा है, कहीं बासठ, तो वो लगभग उतना ही है, इकसठ बासठ वैसे एक अलग टर्म था, कई लोग जो है बचपन में सुने होंगे, वो सब जो है बदतमीजी प्लीज़ मत करिए, सिर्फ पढ़ाई में यहाँ पे फोकस करिए। ट्रॉपिकल डिप्रेशन क्या है, एक जो है आपका ट्रॉपिकल साइक्लोन है, अगर उसकी स्पीड, अगर उसकी जो विंड सरफेस स्पीड है आपकी 61 किलोमीटर से नीचे है तो डिप्रेशन बोलेंगे, 62 किलोमीटर से ज़्यादा हुई गई तो स्टॉर्म बोल देंगे। अगर जो है seventy, sorry, one hundred eighteen kilometre per hour से ज़्यादा हो गई तो क्या बोल देंगे उसको, हरिकेन या टाइफून या साइक्लोन। मतलब जिस जगह पे भी है, अगर आप वर्ल्ड मैप देखेंगे इस तरीके से कुछ बना हुआ है, ये जैसे ये इंडिया हो गया, इधर पूरा जो है ऐसे ये पूरा साउथ चाइना, ये साउथ ईस्ट एशिया हो गया पूरा, बल्कि ये बहुत नीचे तक ही है। तो इधर वाले एरिया जो साउथ चाइना सी है, इस इधर क्या बोले अभी मैंने बताया आपको, टाइफून। इंडिया के आसपास वाला क्या है, यहाँ पे साइक्लोन आता है। इधर यूएस अगर इधर पहुँच गए तो क्या आएगा, उधर जो है आपका हरिकेन आ रहा है। तो बस नेमिंग चेंज है यहाँ पे, ये आपको यहाँ पे जानना जरूरी है। तो इतनी चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट थी, वो मैंने आपको पहले ही बता दी। बाकी ये सब पार्ट है, एक आई होता है, ठीक है, एक जो है आपका और होता है, आँख की परिधि होती है, एक वॉल होती है, प्लस और भी चीज़ें हैं इसमें, ये सब मैंने बता दिया है आपको ऑलरेडी, जो पिक से उससे दिखा दिया है। नेक्स्ट है इसमें भैया एक रिपोर्ट आई है, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है सोफी 2020। थोड़े दिन पहले एक रोबोट आया था जो बोलने वाला रोबोट था, क्या नाम था उसका बताइएगा। अब ये, अब देखिए कोई रिपोर्ट आती है तो उसके लिए क्या आपको पता होना चाहिए। पहली बात तो ये है कि वो काहे से रिलेटेड है, कौन सी चीज़ के लिए रिपोर्ट बनाई गई है, किसने इसको बनाया है, ठीक है। तो किसने इसको बनाया है, किस चीज़ के लिए बनाया है, इंडिया से क्या संबंध है, बस इतनी चीज़ें आपको यहाँ पे यूपीएससी के लिए ज़रूरी है। कोई ग्लोबल एक्सपर्ट भी हो कि भैया टॉप कंट्री कौन सी है, बॉटम कंट्री कौन सी है, ये सब चीज़ें।
अब ये जो सोफी रिपोर्ट है, इसका क्या मतलब है? State of food security and nutrition in the world 2020। तो देखिए साफ साफ इससे क्लियर है, फूड सिक्योरिटी का क्या स्टेटस है, न्यूट्रिशन का क्या स्टेटस है, पर कैपिटा इनकम के हिसाब से जो वर्ल्ड बैंक की एक डेफिनेशन है कि गरीब कौन होगा 1.9 डॉलर से जो कम कमा रहा है वो, उसके बारे में यहाँ पे पूरे कमेंट्री की गई है। कौन इसको डेवलप किया है? सिंपल बात है, इसको एनुअली डेवलप की जाती है, साल में एक बार। कौन कौन यहाँ पे जो है ऑर्गेनाइजेशन है वो है आपका, एक है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, एफ ए ओ हो गया, एक है आपका international fund for agriculture development, UNICEF हो गया, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम हो गया और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हो गया। ये सारे मिलके ये रिपोर्ट बनाते हैं, ठीक है। ये किस चीज़ की रिपोर्ट होती है? ये आपकी लार्जेस्ट एस्टिमेट देते हैं कि भैया पूरी दुनिया में फूड इनसिक्योरिटी का क्या कंडीशन है, हंगर क्या स्टेटस है, मल न्यूट्रिशन कितना है, ये सारी चीज़ें जो बताते हैं। 2020 का एडिशन क्या बताता है कि बहुत ज़्यादा चैलेंजेस अभी भी बचे हैं, अब तो कोविड की वजह से जो है और समस्याएं होती जा रही हैं, फूड सिक्योरिटी, फूड इनसिक्योरिटी बढ़ती जा रही है, उसको रोकने के लिए कुछ कुछ कदम भी बताए हैं यहाँ पे इन्होंने, कैसे कैसे क्या क्या करेंगे, ये सब चीज़ें काहे के लिए करते हैं भैया? सिंपल बात है कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आए थे, अच्छा ये बताइए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल किस ईयर में आए थे, पहला क्वेश्चन। इसमें से टारगेट कितने हैं, ये दूसरा क्वेश्चन, ठीक है। ये दो तीन क्वेश्चन आपको यहाँ पे रटे होने चाहिए, स्टेट पीसेस में डायरेक्टली पूछ लेते हैं सब। उसी में एक जो है आपके टोटल अगर आप देखेंगे टारगेट में, एक टारगेट ये था कि भैया फूड सिक्योरिटी हमको अचीव करनी है और न्यूट्रिशन स्टेटस को जो है यहाँ पे अचीव करना है। उसी डायरेक्शन में ये सब रिपोर्ट रिपोर्ट देते रहते हैं कि थोड़ा जो है सरकारें सद्बुद्धि आए उनके और जो है कुछ काम करना चालू करें। तेरहवां एडिशन था इसका ये, सॉरी तेरह जुलाई को लेटेस्ट एडिशन इसका रिलीज हुआ है। और इसमें क्या किया गया है, कॉस्ट और अफोर्डेबिलिटी जो है आपकी क्या है पूरी दुनिया के अराउंड, दुनिया भर में स्वस्थ आहार की लागत और सामर्थ्य का यहाँ पे विस्तृत विश्लेषण है। अच्छा, इसमें एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट बताई गई कि ऐसा नहीं है कि लोग जो है अवेयर नहीं है, लोग अवेयर अवेयर सब है न्यूट्रिशन के लिए, उनके पास पैसा नहीं है खर्चा करने को, कैसे खाएं, कैसे खाएं वो जो है हेल्दी डाइट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इसमें साफ लिखा हुआ है भैया कि वर्ल्ड की क्या है पावर्टी लाइन क्या है, 1.9 जो है होनी चाहिए। 1 पॉइंट मतलब वर्ल्ड बैंक कहता है ये कि अगर आप 1.9 डॉलर से ऊपर कमाते हो पर डे, डॉलर डॉलर बोलते हैं वैसे, तो 1.9 डॉलर से नीचे अगर आप कमावत हो तो फिर जो है आप गरीब हो, नहीं तो नहीं। 1.9 कितना हो गया, मान लीजिए 70 अगर है तो 70 इंटू कितना, लगभग एक सौ तीस रुपये। एक सौ तीस रुपये में मतलब आपको दे दिया, समझ लीजिए अब चार हज़ार में आजकल क्या ही खा पाएंगे, चार हज़ार में कौन कोई जो है खा भी सकता है और कैसे रह पाएगा, ये सारी चीज़ें फिर भी जो है अमीर लोग बैठ के बना देते हैं यहाँ पे। खैर हम लोग अपने मुद्दे पे रहेंगे। इसने बोला है कि अठारह परसेंट जो साउथ एशियन है वो जो है अफोर्ड ही नहीं कर सकते हैं। एक न्यूट्रिएंट एक एडिक्वेट भी मतलब नॉर्मल न्यूट्रिएंट वाली डाइट ही नहीं वो लोग अफोर्ड कर सकते हैं। अट्ठावन परसेंट ऐसे हैं जो हेल्दी डाइट नहीं कर सकते हैं। हेल्दी डाइट मतलब अंडा, दूध, ये सब कुछ होना चाहिए। समझ रहे हैं? इसमें डाइट के टाइप भी बताया गया है। <coughs> इसने फिर जो है थोड़ा इंडियन पावर्टी लाइन का थोड़ा सा मजाक उड़ाने की कोशिश करी है। हालाँकि इंडिया की जो पावर्टी लाइन जिन लोगों ने बनाई थी उन लोगों ने खुद ही जब इंडिया का मजाक उड़ा दिया इंडियन लोगों का, तो फिर वो उड़ा रहे हैं तो फिर कौन सी बड़ी बात हो गई। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि भैया 2011-12 ये में एक पावर्टी लाइन बनाई गई थी, तीस तैंतीस रुपये जो लोग अर्बन एरिया में कमाते हैं पर डे और सत्ताईस रुपये जो रूरल एरिया में कमाते हैं, यानी कि करीबन एक डॉलर उस टाइम का था। इंटरनेशनल मतलब पीपीपी के हिसाब से परचेजिंग पावर पैरिटी, ये पता है किसी को परचेजिंग पावर पैरिटी क्या होता है? एक सिंपल लेमन भाषा में आप बताइए क्या होता है। देखिए सिंपल लेमन भाषा में समझे तो परचेजिंग पावर पैरिटी का मतलब ये होता है कि जैसे जो है अगर आप मान लीजिए आपके पास सौ रुपये हैं, उससे आप जो है इंडिया में चीज़ें क्या खरीद सकते हैं, यूएस में क्या खरीद सकते हैं, उनका यहाँ पे कंपैरिजन किया जाता है। ठीक है, इसीलिए ये जो है टोटल पीपीपी आपने सुना होगा, कई सारे जो कॉन्सेप्ट है जैसे पीपीपी क्या होता है, करंट प्राइस क्या होता है, कांस्टेंट प्राइस क्या होता है। अभी मैं एनसीईआरटी इकोनॉमी का वीडियो बनाऊंगा, उसमें सारी चीज़ समझा दूंगा। ठीक है, देखिए अगर आप यू ये विकीपीडिया में देखेंगे जाके तो परचेजिंग पावर पैरिटी की क्या डेफिनेशन लिखी कि भैया एक अगर आपने बास्केट ऑफ मान लीजिए एक आपको कोई फ्रूट खरीदना है, मान लीजिए आपको दस सेब खरीदने हैं, ठीक है, तो वो जो है आपको अलग अलग जगह से अगर आप देखेंगे तो उसको अगर आप कंपैरिजन कर लेंगे तो वो हो जाएगा। अब मान लीजिए जैसे आपके पास सौ रुपये हैं, आप यूएस में जाएंगे तो कहो एक ही सेब मिले उसमें, इंडिया में जाएंगे तो आपको कहो सौ में से दो तीन चार सेब मिल जाएं। उससे पता चल जाती है कि किस तरह से जो है इन्फ्लेशन है, कैसे कैसे जो है इकोनॉमी है, कितना जो है लोग कमाते हैं, पर कैपिटा इनकम कितनी है, कितनी परचेजिंग पावर पैरिटी है लोगों की। ठीक है, एब्सोल्यूट जो है यहाँ पे आपको मेजर किया जाए। एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड अगर डेफिनेशन देखेंगे तो परचेजिंग पावर पैरिटी क्या होता है, measurement of prices in different countries. ठीक है, that uses the prices of specific goods to compare the absolute purchasing power power of the country's currency. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, कई जगह क्या होता है पीपीपी क्या होता है कि इन्फ्लेशन रेट और प्लस उसके इक्वल क्या क्या है, price of the basket of goods at one location divided by the price of basket of goods at different location. समझ रहे, वही मतलब एक कॉन्सेप्ट है। मान लीजिए सौ रुपये है आपके पास तो आपको कहाँ पे कितना मिल जाएगा, उन सबसे जो है यहाँ पे मेजर रिलेटिवली मेजर करके तब यहाँ पे जो है परचेजिंग पावर पैरिटी निकाली जाती है। ये सब पूरा डिटेल में समझाएंगे, टेंशन मत लीजिए। तो ये यहाँ पे इतना जानने की ज़रूरत थी। ठीक है, नेक्स्ट इसमें यह है कि भैया लॉकडाउन के बाद क्या है कि अभी तक जो है ये वायरस वायरस आपने सुना होगा कई सारी चीज़ें, लेकिन इसके अलावा लॉकडाउन जब से हुआ है तब से स्पाईवेयर और ये जो है स्टॉक स्टॉकर वेयर ये क्यों जो है लगातार ये इसका उपयोग बढ़ता जा रहा है। सिंपल बात यह कि एंटीवायरस उसको पकड़ नहीं पाता है, सिंपल है। स्पाईवेयर क्या है, जो है वो ये अपने आप को ऐसा दिखाता है कि नॉर्मल सा यूज़फुल ऐप है, इसीलिए जो है एंटीवायरस इसको मानता ही नहीं कि कोई वायरस है, ठीक है, इसलिए इसका यूज़ बढ़ता जा रहा है। सिंपल बात ये है। अब इसमें आप देखें तो इक्यावन परसेंट की जो है वृद्धि हुई है स्पाईवेयर और स्टॉकरवेयर में, ठीक है, मार्च से जून के बीच में। स्पाईवेयर और स्टॉकरवेयर क्या होते हैं, जैसे कुछ वायरस होते हैं, मालवेयर होते हैं, ये सब, तो ये डिवाइसेस को इन्फेक्ट करते हैं, मतलब डेटा चुरा लेते हैं, चोर हैं ये लोग साले जितने भी हैं, ठीक है। सिंपल बात ये है, संक्रमित करते हैं आपका डेटा जो है सेंट्रल लोकेशन भेज देंगे। वही जैसे चाइना के अभी ऐप बैन किए गए थे, ये सब डेटा चोरी, साइबर फ्रॉड, साइबर सिक्योरिटी सब बढ़ता जा रहा है आजकल। तो इसमें क्या है कि वायरस और मालवेयर को तो अटैक ये जो डिटेक्ट कर लेता है एंटीवायरस प्रोग्राम, लेकिन इनको नहीं कर पाता है स्पाईवेयर और स्टॉकरवेयर को। तो ये क्या करते हैं, ये अपने आप को ऐसा दिखाते हैं कि मतलब ये बहुत यूज़फुल है और डेटा चुरा लेते हैं। जैसे मतलब कोई कुछ इंसान होते हैं ना जो अपने आप को दिखाते हैं कि वो यूज़फुल बहुत है, लेकिन वो एक्चुअली आपको है अंदर से वो दीमक होता है ना, जैसे लकड़ी में लगा रहता है तो लगता है कि उसका पार्ट है, लेकिन उसको खोखला करता रहता है, वही है ये, ये आपके फ़ोन के साथ यही करते हैं ये, ठीक है। तो स्पाईवेयर क्या है, इसको आप रिमोटली भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, मतलब आप दूर बैठे हुए किसी दूर फ़ोन में कर सकते हैं सिंपली। लेकिन जो स्टॉकरवेयर है उसके लिए आपका फिजिकल एक्सेस होना चाहिए, मतलब आपके हाथ में हो या फिर आपके पास लॉगिन वॉगिन हो या फिर आप किसी को जानते वानते हो तो वहाँ पे कुछ लगा दिया और वहाँ पे जो है डिजिटली कनेक्ट कर दिया और फिर उसका डेटा चोरी करते जा रहे हैं। तो क्या क्या करेंगे, फ़ोटो चुरा लेंगे, वीडियो चुरा लेंगे और प्लस जो दूसरे पर्सनल इन्फॉर्मेशन है ये सब चुरा लेते हैं। सिंपल बात यही है, यही सब चीज़ें जो हैं इसमें है। तो स्पाईवेयर इसीलिए इसका यूज़ बढ़ता जा रहा है। स्पाईवेयर क्या है, ये यहाँ पे पूरा जो है फ़ोटो वीडियो ये सब चीज़ें यहाँ पे चोरी कर लेता है, सेंट्रल सर्वर में भेज देता है। वही डेटा की चोरी चल रही है पूरी दुनिया भर में, ठीक है। पूरे दुनिया में जो है डेटा का बहुत बड़ा गेम चल रहा है, पूरे दुनिया में सारी बड़ी बड़ी कंपनी काम कर रही हैं। स्टॉकरवेयर क्या है भैया, ये क्या है आपका, ये स्पाईवेयर की तरह ही काम करता है, लेकिन ये डिवाइस की लोकेशन भी दे देता है मास्टर डिवाइस को, क्योंकि ये भैया फिजिकल एक्सेस आपने कुछ करके उसमें कर दिया तो ये आपको ये भी पता रहेगा कि जिसमें स्टॉकरवेयर आ गया है कि वो कहाँ पे है लोकेटेड। ये सारी चीज़ें एक बार अगर आपने इंस्टॉल कर दिया तो आपका जो इवन ईमेल, टेक्स्ट मैसेज, सारे कम्युनिकेशन जितने भी सोशल मीडिया में सब ट्रैक कर लेगा। ये हो गई न्यूज़ ख़त्म। अब जो है आपके लिए जो Current Affair भी मैंने इसी में इंक्लूड कर दिया है। बहुत जो है ज़बरदस्त वाले क्वेश्चन है आपके लिए, बहुत ही ज़्यादा। यहाँ पे ये इसमें से क्वेश्चन यूपीएससी में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, आप देख लीजिए यहाँ पे, मज़ा ना आए तो आप जो है वीडियो मत देखना, का बताएं और, लेकिन बहुत मेहनत लगी है यहाँ पे फॉर्मेट चेंज करने में, बहुत ही ज़्यादा। देखिए पूरा प्रयास है स्टडी फॉर civil services का कि अगर हमारे वीडियोस फ्री हैं उससे लोग लाभ उठा के, जैसे अभी तक यूपी पीसीएस में बम्पर सिलेक्शन आ रहे हैं, बीपीएससी में लगातार सिलेक्शन आ रहे हैं, यूपीएससी में भी प्री में अभी तक आते थे, अब यूपीएससी में और ज़्यादा सिलेक्शन लाने हैं, यूपीएससी में मेंस में भी सिलेक्शन लाने हैं, पूरी अंडरस्टैंडिंग बनानी है, फ्री के वीडियोज़ के तहत पूरी तैयारी करवानी है। टीटीएसजे क्या है, ये देखिए अब इसमें जो है आपके पांच स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इनमें से आपको बताना है कौन सा करेक्ट है।
ठीक है, तो टी टी एस जे क्या है, एक मेजर पार्ट है ईस्टर्न हिमालय की तरफ, जहाँ से वो दक्षिण की तरफ मुड़ता है, साउदर्न ये शार्प यहाँ पे बेंट लेता है, इंडो बर्मा रेंज से मिल जाता है। ये सब एनसीईआरटी में एक्सप्लेन किया गया है, सही बिल्कुल है। एक रिसेंट स्टडी की है डब्ल्यू आई एच जी ने कि भैया ये मॉडरेट अर्थ को यहाँ पे कई सारे जो है अरुणाचल प्रदेश में यहाँ जनरेट कर रहा है। अरुणाचल प्रदेश खुद ही इतना सीज्मिक जोन में है, सीज्मिक जोन फाइव में है, सबसे ज़्यादा जो सीज्मिक है, ये बिल्कुल सही है। डब्ल्यू आई एच जी क्या है, ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है D department of science and technology का, ये भी बिल्कुल सही है। पॉइजन्स रेशियो क्या होता है, ये जो है पांच यहाँ पे स्टेटमेंट लिखे हुए हैं और ये पांचों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, इसीलिए इसका आंसर सी है। ये एक्चुअली कुछ न्यूज़ है जिनको आपको इनके क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में दिया गया है। पेड ग्रुप वाले जरूर इसका फ़ायदा उठाइएगा, जो लोग पेड ग्रुप में नहीं भी हैं वो लोग एक बार आपको यहाँ पे जो है अटेम्प्ट जरूर करिएगा। ये दूसरा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में ये है, आप इसको अटेम्प्ट जरूर करिए, पहले अटेम्प्ट करिए फिर आंसर देखिएगा। बी आई एस के बारे में ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड आपने जरूर सुना होगा, किस मिनिस्ट्री के अंडर में, ये जरूर ध्यान रख लो भैया। बी आई एस किस मिनिस्ट्री के अंडर में है, मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंडर में है ये। कब ये किया गया था, एक एक्ट बनाया गया था 1986 में, जो कि इफेक्ट, अब देखिए यूपीएससी क्या पूछेगा कि किस एक्ट के थ्रू है ये ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड 1986। पीसीएस क्या पूछेगा या वनडे एग्जाम क्या पूछेगा, कब इफेक्टिव हुआ, 23 दिसंबर 1986। तो जो यही जो कंज्यूमर अफेयर्स के मिनिस्टर इंचार्ज होते हैं वही इसके हेड होते हैं, या फिर जो भी उसके आपके bureau of Indian standard IAS के मतलब जो होते हैं हेड, वो यहाँ पे एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं बीआईएस के, ठीक है। 25 मेंबर होते हैं टोटल मिला के, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट हर जगह से लेते हैं। इसीलिए यहाँ पे पूछा गया था कि गलत चुने, तो गलत तो कोई है ही नहीं, तो इसलिए आंसर हो गया डी। तीसरा क्वेश्चन ये है आपके लिए मौसम ऐप से रिलेटेड, आप इसमें देख सकते हैं कि भैया क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस, ठीक है, इन्होंने इनका चौदहवां फाउंडेशन डे था, तो इसमें दो चीज़ें लॉन्च कर दी, एक है मौसम ऐप और एक है नॉलेज रिसोर्स सेंटर, बिल्कुल सही है ये। क्या कर सकते हैं इसमें, वही वेदर फोरकास्टिंग, रेडार इमेजेस, ये सब जो है वेदर इमेजेस, ये सब यहाँ पे अपना कर लेंगे एक्सेस। और क्या क्या करेगा कि करंट वेदर क्या है किसी लोकेशन का, वार्निंग जो है कर देंगे, मतलब कुल मिला के जो है अपने डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए काम लगातार होता जा रहा है। कोई अगर साइक्लोन आने वाला है, कुछ आने वाला है, पहले से वार्न कर देंगे, वो मैंने आपको बता ही दिया शुरू में। किसने भैया ये किया है, ये मोबाइल ऐप, ये किया है आपका इक्रीसेट का डिजिटल और एग्रीकल्चर यूथ टीम ने और आईआईटीएम ने और plus Indian India meteorological department ने, ठीक है। तो तीनों यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे sorry C one two three four चारों सही है। चौथा वाला आप यहाँ पे अटेम्प्ट करके बताइएगा कौन सा सही है। इसमें क्या है, डेयर टू ड्रीम 2.0, ये प्रोजेक्ट किसका है, डीआरडीओ का है, समझ लीजिएगा। एपीजे की पांचवी पुण्यतिथि पर ये लॉन्च किया गया था। उनका तो विजन ही था कि भैया भारत आत्मनिर्भर बने।
ठीक है, किस चीज़ के लिए किया गया है? ताकि जो यहाँ पे इंडिविजुअल हैं, जो स्टार्टअप हैं, इनोवेशन में इनोवेट करें, मतलब और सॉरी स्टेटमेंट गलत हो गया, इनोवेशन में क्या इनोवेट करेंगे, आपके जो इंडिविजुअल स्टार्टअप हैं, डिफेंस और एयर स्पेस जो टेक्नोलॉजी है उसमें नई नई इनोवेशन ला सकें। आजकल देखिए आत्मनिर्भर भारत का अभियान का जब से मोदी जी ने लॉन्च किया है, हर सेक्टर में अभी आपने देखा फार्मा में एक स्कीम लॉन्च की करी गई है, वैसे ही यहाँ पे भी एक कर दी गई भैया डिफेंस सेक्टर में। तो सिंपल बात वही है, एक ओपन चैलेंज है कि भैया इन कंट्री के जितने भी इनोवेटर स्टार्टअप हैं वो इसमें आओ और ज़्यादा से ज़्यादा जो है इसको डेवलप करो। विनर का यहाँ पे अनाउंसमेंट किया जाएगा एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा, दस लाख यहाँ पे स्टार्टअप को दिया जाएगा जो जीतेगा, पाँच लाख इंडिविजुअल को दिया जाएगा। ठीक है, फिर एक ब्लू पॉपी, ये एक लास्ट यहाँ पे क्वेश्चन है। आ, इसमें ये थोड़ा न्यूज़ में आ गया था इसलिए क्योंकि क्लाइमेट चेंज की वजह से कई सारे जो फ्लावरिंग प्लांट हैं, ठीक है, उनका एक्सटेंशन होता जा रहा है, वो लगातार विलुप्त होने की कगार पे आ गए हैं। उन्हीं में से एक ये जो है ब्लू पॉपी आ गया। कहाँ पाया जाता है? कुमाऊं से कश्मीर पाया जाता है, तीन हज़ार से पाँच हज़ार मीटर में। इसको क्या बोलते हैं? क्वीन ऑफ हिमालयन फ्लावर। अब इस ये देखिए ये क्या है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। पीसीएस में क्या पूछ लेंगे? क्वीन ऑफ हिमालयन फ्लावर किसको बोलते हैं? तो किसको बोलते हैं? ब्लू पॉपी को। इसका साइंटिफिक नेम क्या है वो आपको यहाँ पे देखना चाहिए। ठीक है, कहाँ गया इसका, देखिए लिखा हुआ है साइंटिफिक नेम मेकोनोपिस एकुलेट। अगर कोई ऐसा जो है अगड़म बगड़म सा नाम हो तो समझ लीजिएगा वही साइंटिस्ट ही नेम होता है वो। ठीक है, आ, इसमें बताया गया कि ये जो है ये डिप्लीट होता है लोअर एल्टीट्यूड पे, रॉकी मोरेन्स पे। और इसके अलावा मतलब ब्लू पॉपी नहीं, कई सारे फ्लावरिंग प्लांट हैं जो कि बहुत हाई एल्टीट्यूड पे पाए जाते हैं और उनका जो है एक्सटेंशन का खतरा लगातार मंडरा रहा है। कैसा लगा आपको ये वाला जरूर बताइएगा यहाँ पे कमेंट करके। कोई भी प्लीज़ निगेटिव कमेंट करने की कोशिश मत करिएगा, मैं ब्लॉक कर दूंगा तुरंत यहाँ पे। हमारा सिर्फ और सिर्फ प्रयास है स्टडी फॉर civil services का कि आपका लगातार सिलेक्शन होना चाहिए। कहीं भी अगर ऐसी चीज़ हमको लगती है कि कोई ऐसी चीज़ आप लोग के साथ गलत होने की संभावना है, हम उसको तुरंत करेक्ट कर देते हैं। लगातार हम आपको जो है इम्प्रूव वर्जन देते जा रहे हैं। और ये वाली न्यूज़ का अगर आपने आज सुना है तो आपने देखा होगा कि काफ़ी सारी चीज़ें जो है आपको एक नए तरीके से, एक नए फॉर्मेट में कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज मिलेगा। जो लोग पीडीएफ यहाँ पे, पीडीएफ हमारे पेड ग्रुप में है, उनको यहाँ पे पूरा ऐसा मतलब ये है पीडीएफ बनाई गई कि अगर आप मान लीजिए वीडियो स्किप भी कर दें तो भी आपको सारी चीज़ समझ में आ जाएगा। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद।